नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे शो में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। sonia gandhi के दामाद तक ED की जांच की आंच पहुंच चुकी है। उन्हें लंदन की जो ऐश है बहुत महंगी पड़ने वाली है। यानी कि sonia gandhi के जो दामाद हैं, rahul gandhi के जीजा और प्रियंका के पति रॉबर्ट वाड्रा पर भी ED का शिकंजा कसता जा रहा है। समझिए कि बस जांच की आंच उन तक पहुंच चुकी है। कौन सी जांच, इस पर भी बात करेंगे। इनका याराना आर्म्स डीलर संजय भंडारी के साथ बहुत चर्चित रहा है और अब हुआ ये है कि आर्म्स डीलर संजय भंडारी के खिलाफ चल रहे मनी लॉन्ड्रिंग केस से जुड़ी जांच की आंच रॉबर्ट वाड्रा तक पहुंच चुकी है। मामले की जांच कर रहे ED की ओर से उनको जल्द ही पूछताछ के लिए सम्मन भी भेजा जा सकता है। पहले आप ये समझ लीजिए कि संजय भंडारी कौन है। संजय भंडारी विदेशों से गाड़ियां ला करके भारत में बेचते हैं, यानी कि लग्जरियस जो गाड़ियां हैं उनके सौदागर हैं। और ऐसे लोगों की जान पहचान कुछ बड़े-बड़े लोगों से होती है और कुछ ऐसे लोगों से होती है जो दो नंबर के कारोबार में पैसा कमाते हैं। संजय भंडारी पहले लग्जरी गाड़ियों को विदेश से भारत लाता था और यहाँ बड़े-बड़े दिग्गजों को वो गाड़ियाँ बेचा करता था। इसी दौरान उनकी जान पहचान होती है राजनीतिक लोगों से और इसके बाद इसके बाद उनके व्यापार को चार चांद लगने शुरू हो गए, जिसके बाद वो हथियारों की दलाली भी करने लगा। अच्छा, इस हथियार के धंधे के लिए संजय भंडारी ने एक कंपनी भी बना ली जिसका नाम ऑफसेट इंडिया सॉल्यूशंस रखा गया और इस कंपनी के जरिए ही वो अपना सारा धंधा जो है काला धंधा कर रहा था और बाकायदा ये कंपनी आर्म्स शो में हिस्सा लेती थी। वहीं से फिर हथियारों की दलाली का सिलसिला शुरू होता है। दोस्तों, आपको ये तो याद होगा कि संजय भंडारी 2020 में ED की एक विशेष अदालत ने इन्हें भगोड़ा साबित किया था, भगोड़ा करार कर दिया था और 1 जून 2020 को ED ने संजय भंडारी की तीन कंपनियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी और उसी के बाद इन्हें भगोड़ा घोषित किया गया था। एक और बात, संजय भंडारी की बहुत बड़ी संपत्ति जो है एजेंसी ने जब्त कर ली है और ये कार्रवाई वाड्रा पे भी हो चुकी है। संजय भंडारी को लेकर के लगातार बीजेपी ने कांग्रेस को निशाने पे लिया। बीजेपी ने कई बार ये आरोप भी लगाए कि वाड्रा की कंपनी ने भंडारी की कंपनी के साथ साझेदारी की है।
और नवंबर में दायर चार्जशीट में जिस अदालत ने 22 दिसंबर को इस पूरे मामले का संज्ञान लिया, उसी में ये दावा किया गया कि वाड्रा को भंडारी से जुड़े हुए सेंट्रल लंदन में एक फ्लैट मिला था और उसी जांच से ये पता चला कि सीसी थम्पी भी रॉबर्ट वाड्रा के बहुत नज़दीकी है। अब ये लोग you know अब जब ये बात शुरू हुई है, यानी कि ED का शिकंजा वाड्रा पे कसने जा रहा है, तो ये अब क्या करेंगे? ये अब कहेंगे कि लोकतंत्र खतरे में है। क्यों? क्योंकि गांधी परिवार के दामाद चोर भी हैं और अब जेल भी जाएंगे, तो ऑब्वियसली गांधी परिवार लोकतंत्र को बताएगा खतरे में है। एक और बात है, ये अब एक और डायलॉग बोलने वाले हैं rahul gandhi और उनकी टीम कि चुनाव बहुत नज़दीक है, इसलिए ED को उनके पीछे लगा दिया है, मतलब उनके दामाद के पीछे लगा दिया है। और rahul gandhi और sonia gandhi को ये नहीं पता कि उनका अपना भी नंबर आने वाला है। उनका नंबर किस सिलसिले में आने वाला है, जो उन्होंने करोड़ों की प्रॉपर्टी केवल 50 लाख में खरीदी। वहाँ तक भी जांच ED की जा पहुंची है। अब असली बात पे मैं आती हूँ जो रॉबर्ट वाड्रा से जुड़ी हुई है। ED ने प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा के बहुत ही करीबी सीसी थम्पी, ये भी काले धंधे करते हैं, उनके खिलाफ दिल्ली की एक अदालत में चार्जशीट दाखिल की है। दोस्तों, अंडरलाइन कीजिए, रॉबर्ट वाड्रा के बहुत ही करीबी दोस्त के खिलाफ दिल्ली की एक अदालत में चार्जशीट दाखिल कर दी है और ये चार्जशीट आर्म्स डीलर संजय भंडारी के खिलाफ चल रहे मनी लॉन्ड्रिंग के मामले की जांच को लेकर के की गई है। ED ने चार्जशीट न सिर्फ सीसी थम्पी बल्कि संजय भंडारी के करीबी सुमित चड्ढा के खिलाफ भी दायर की है। और सुमित चड्ढा ब्रिटिश नागरिक हैं। ऐसे लोगों को दूसरे देश अपने यहाँ की नागरिकता भी बड़ी इजीली दे देते हैं, बात पैसे से जुड़ी हुई होती है। जबकि जो सीसी थम्पी हैं ये एनआरआई हैं, जिनका कारोबार दुबई में फैला हुआ है। ये सब लोग जब लंदन में रॉबर्ट वाड्रा रहते हैं तो उनकी ऐश की पूरे खर्चे उठाते हैं, बंगला गाड़ी से लेकर के सारे ऐश पूरे किए जाते हैं।
रॉबर्ट वाड्रा के। संजय भंडारी फिलहाल यूके में रहते हैं और वहीं से अपना काला कारोबार चला रहे हैं। भंडारी की हिंदुस्तान वापसी को लेकर के आ, आपको पता ही है कि भारत सरकार डिप्लोमेटिक चैनल के ज़रिए उन्हें वापस बुलाने की कोशिश कर रही है। और एक बात, अभी जो नया कानून बना है उसमें भंडारी को भारत लाने के रास्ते और भी आसान होने वाले हैं। एक और खुलासा हुआ है, ईडी सुमित चड्ढा और सीसी थम्पी के साथ रॉबर्ट वाड्रा के कनेक्शन और उसके उनके बीच में जो मनी ट्रेल है उनकी जांच कर रही है और मनी ट्रेल जो है उसके तार रॉबर्ट वाड्रा से जुड़े हुए पाए गए हैं। दरअसल ईडी का आरोप है कि सीसी थम्पी और रॉबर्ट वाड्रा ने न सिर्फ फरीदाबाद में जमीन खरीदी बल्कि दोनों के बीच में फाइनेंशियल रिश्ते भी हैं। और ये भी खुलासा हुआ है कि सीपी थम्पी और सुमित चड्ढा दोनों संजय भंडारी और रॉबर्ट वाड्रा के बीच एक कड़ी है। और लंदन में 12 एल्टन हाउस ब्राइंस्टन स्क्वायर में जो घर है उसको 2009 में आर्म्स डीलर संजय भंडारी ने खरीदा था। आप समझिए इस बात को। और इसी घर को फिर दो, 2010 में भंडारी ने कागजों में थम्पी को भेज दिया। लेकिन लेकिन ईडी ने जो जांच की है उसके मुताबिक ये घर रॉबर्ट वाड्रा का है। तो आप समझिए कि भारत की जो धन है भारत का वो किस तरीके से विदेश में जा रहा है। घर रॉबर्ट वाड्रा का है, वो कागजों में पहले संजय भंडारी ने खरीद लिया, फिर उसको थम्पी को बेच दिया। और ये भी पता चला है कि बेनामी संपत्ति और जांच से बचने के लिए थम्पी को ये फ्लैट कागजों में बेचा गया था। साथ ही इस पूरे मामले की जांच रॉबर्ट वाड्रा के विदेश में छिपी ब्लैक मनी को लेकर के भी है। तो आने वाले दिनों में दोस्तों आपको एक बार फिर से लोकतंत्र खतरे में दिखेगा, ऐसी आवाजें चारों तरफ से सुनाई देंगी। जब ईडी रॉबर्ट वाड्रा पर एक्शन ले रही है और आगे और कड़े एक्शन लेंगे, क्योंकि मनी ट्रेल तो रॉबर्ट वाड्रा से जुड़ ही रही है ना। तो आपको पता है कि sonia gandhi, rahul gandhi cbi के सामने पेश हो चुके हैं। पूछताछ उनसे हुई है कई घंटे तक, करीब करीब 100 सवाल तो sonia gandhi से ही पूछे गए थे।
अनदर थिंग, गांधी परिवार ने कैसे करोड़ों रुपए की जमीन को 50 लाख में खरीदा, ये जांच भी शुरू है। इसको लेकर भी लोकतंत्र को खतरे में बताया जा रहा है। जब बात राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा और sonia gandhi पर आती है तो लोकतंत्र खतरे में आ जाता है। आपको याद होगा जब मणिपुर की घटना हुई थी और प्रधानमंत्री को सदन में जवाब देने के लिए कहा गया था, तो राहुल गांधी ने कितनी बचकानी हरकतें की थी, कितनी बचकानी उन्होंने बयान दिए थे। कोई भी उन्हें ये उनसे ये उम्मीद नहीं करता था कि वो ऐसी बात कर देंगे कि मणिपुर में भारत माता की हत्या कर दी गई है, लोकतंत्र की हत्या कर दी गई है। लोकतंत्र को इन्होंने हत्या की जो बात कहते हैं ना, इस तरीके से करते हैं जैसे आलू टमाटर लेने गए हैं सब्जी वाले से और भाव तौल उनका सही नहीं हुआ तो उसको कह दिया कि लोकतंत्र की तुम हत्या कर रहे हो। अरे आप क्या कह रहे हो, आप ये तो समझो कि आपकी बात के मायने क्या निकल रहे हैं। अब जब इतनी सारी जांच गांधी परिवार पे चल रही है, अब उनके दामाद भी लपेटे में आ गए हैं, तो एक यात्रा और शुरू की जा रही है और ये यात्रा जल्दी ही शुरू होने वाली है। राहुल इसकी शुरुआत करेंगे पहले वाली भारत जोड़ो तोड़ो यात्रा की तरह, और उसकी वजह भी ED से बचने के लिए मानी जा रही है। लेकिन आपने कभी देखा है कि ED ने कभी किसी को छोड़ा हो? केजरीवाल सरीखे लोग जो इतने शातिर हैं, वो ED के सम्मन के बाद भगे भगे फिर रहे हैं। कभी अपने आप को चुनाव में इन्वॉल्व बता रहे हैं, तो कभी अपने आप को वो कह रहे हैं कि हमारा दिमागी आराम हमको चाहिए, इसलिए हम मेडिटेशन सेंटर में जा रहे हैं। और अब, अब उनको तीसरा सम्मन भी जारी हो चुका है। उसके बाद उनके सामने बचने का कोई रास्ता नहीं है। एक ही रास्ता बचता है कि वो अपना 10 दिन और एक्सटेंड कर लें, उसके बाद 10 दिन और एक्सटेंड कर लें, और फिर ED उन्हें खुद लेने के लिए टीम भेजे और वहाँ पे तमाशा हो, चूँकि उन्हें लग रहा है कि मेरी सरकार वहाँ है। ये बहुत दूर की बात है, लेकिन ऐसा वो सोच रहे हैं क्योंकि उनका दिमाग बहुत शातिर है। और इधर राहुल गांधी, priyanka vadra और sonia gandhi, ये लोग भी यात्रा इसीलिए कर रहे हैं कि एक माहौल बना सके कि उनका पूरा परिवार जो है बहुत पाक साफ है और मोदी सरकार जो है बेवजह उन्हें परेशान कर रही है। क्यों ये हमेशा उस समय ये बात कहते हैं लोकतंत्र खतरे में है, जब इनकी पूंछ पे पैर पड़ता है, जब इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू होती है, जब इनके काले कारनामे लोगों के सामने आते हैं।
तो जनता अब वैसी नहीं है जैसी 60 और 70 साल पहले थी। जनता अब समझदार हो चुकी है। आप देखिए तीन राज्यों में कैसे उन्होंने अपना जवाब दिया है, किस तरीके से कांग्रेस के पैरों तले से ज़मीन खिसका दी वहाँ के लोगों ने। और अब 2024 का चुनाव भी है, तो जनता बताएगी इन्हें कि कैसे ये कहते हैं लोकतंत्र की हत्या हो रही है। लोकतंत्र का भय तो इन्हें खुद को नहीं है, खुद ये काले कारनामे कर रहे हैं, खुद लोगों से करोड़ों की जो जगह है वो 50 लाख में ले रहे हैं प्रॉपर्टी। और अब जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि प्रियंका vadra के जो पति हैं रॉबर्ट वाड्रा, उन पे बड़ी कार्रवाई होने जा रही है। और ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि उस समय गांधी परिवार किस तरीके से नेहरू और इंदिरा गांधी के कामों की दुहाई दे करके जार जार रोएंगे और फिर से कहेंगे कि लोकतंत्र की तो हत्या हो रही है। ये लोग ये क्यों कहते हैं जब इन पे कार्रवाई होती है। दूसरी बात, ये एक और बात कहेंगे कि अब चुनाव आ रहा है इसलिए हमारे पीछे मोदी सरकार ने ED को लगा दिया है। एग्जैक्टली ये बात कहेंगे क्योंकि ऐसी बात ये हमेशा मंचों से कहते हैं कि चुनाव आ रहे हैं इसलिए हमारे पीछे ED लगा दिए। केजरीवाल सेम बात कहते हैं, चुनाव आ रहे हैं इसलिए मेरे पीछे ED को लगा दिया है और मैं तो यहाँ हूँ नहीं, दुनिया को पता है, मीडिया को पता है मैं यहाँ नहीं हूँ, मुझे ED को सम्मान दे रहे हैं। यानी कि ED किसी के आने का इंतजार करेंगे तब सम्मान को सर्व करेंगे। अरे जिस प्रोफाइल में आप हैं, केजरीवाल की बात कर रही हूँ मैं, आप मुख्यमंत्री हैं, आप चले गए हैं तो आपका ऑफिस तो है, वहाँ तो कोई रिसीव कर सकता है। आपके चेले चपाटे रोज़ ट्वीट कर रहे हैं कि पता नहीं किसको दिया है, हमें तो मिला नहीं है, हमें तो दिया नहीं है सम्मान तीसरा। इस तरीके से ये अपने आप को बचाते हैं। The same way Gandhi परिवार भी अपने आप को इसी तरीके से बचाने की कोशिश कर रहा है और अब यात्रा निकाल रहा है और 2-3 दिन में इन्होंने रोना और दहाड़ना शुरू कर देना है। तो दोस्तों ये देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा। और एक आपसे मेरा आग्रह है, आपने पूरा वीडियो देखा, धन्यवाद, लेकिन मैं चाहूँगी कि आप इस पे अपनी राय ज़रूर दें। और एक बात, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको मेरे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि मेरा जो भी लेटेस्ट कंटेंट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।